आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question is, इस क्वेश्चन में स्टेटमेंट में हमें दो रिलेशंस गिवन है, इनको हमें एनालाइज करना है और इसके बेसिस पे हमें बताना है कि जो कंक्लूजन्स हैं ये करेक्ट है कि नहीं। ठीक है, सो प्रोसीड करते हैं। तो पहला है हमारे पास P is greater than T, P जो है T से बड़ा है, T is equals to U and W is greater than equals to U। Then हमें सेकंड गिवन है that is Q is greater than equals to R and R is greater than equals to W। ठीक है, तो ये हमारी दोनों स्टेटमेंट है, तो इन दोनों को हम कंपेयर करेंगे और देखेंगे इन दोनों में कॉमन क्या है। तो यहाँ पे हमारे पास W जो है कॉमन है और कुछ कॉमन है हमारे पास नहीं, तो यानी हम इन दोनों स्टेटमेंट्स को कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, P is greater than T, T is equals to U, इतना स्टेटमेंट तो हमारा यही रहेगा। अब W को ये वाली स्टेटमेंट को इससे कनेक्ट करा लेते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या गिवन है, R is greater than equals to W। हमें क्या कहें, अपने सिंबल्स का ध्यान रखना है कि किसकी साइड ओपन है, R की साइड ओपन है तो R की साइड इसे ओपन कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ पर हमें गिवन है Q is greater than equals to R, तो यहाँ से हमारे पास ये आ गया, दैट मीन्स ये हमारी इक्वेशन बिल्ड हो गई। अब हम अपने कंक्लूजन की ओर चलते हैं। तो पहला कंक्लूजन क्या है हमारा, that is T is equals to R। तो हमें बताना है क्या T और R जो है वो इक्वल है। तो T का है हमारा यहाँ पर है, R का है हमारा यहाँ पर है, तो T जो है T is equals to U, correct है। अब W जो है U से बड़ा है, W is greater than equals to U and R is greater than equals to W। तो एक तरह से हमारे पास यहाँ से क्या रिलेशन निकल के आया, दैट इज T और U तो W हो गए, तो यहाँ पर हम मान के चलते हैं कि T है हमारा। ठीक है, अगर हम इसको भूल भी जाएं तो हमारे पास क्या आ गया, that is R is greater than equals to T। तो हमारे पास आया यहाँ से relation that is R is greater than equals to T, correct है। तो यहाँ पर इसका मतलब हुआ कि R जो है या तो T से बड़ा हो सकता है या T के इक्वल हो सकता है, लेकिन ये ये नहीं कह रहा कि T के इक्वल ही है। ठीक है, बड़ा भी हो सकता है। दैट मीन्स ये कंक्लूजन हमारा क्या है, गलत है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है हमारे पास, that is R is greater than U। तो अब हमें चेक करना है कि क्या R जो है वो U से बड़ा है, तो हमें ये चेक करना है R U से बड़ा है कि नहीं। तो R हमारा यहाँ पे है, U हमारा यहाँ पे है। ठीक है, तो हम अगर चेक करना चाहें तो यहाँ से हमारे पास क्या रिलेशन आता है, तो डायरेक्टली अगर हम चेक करें तो हमारे पास आया दैट इज आर को ले लिया हमने यहाँ से, और यहाँ पर क्या साइन आ रहा है? ग्रेटर देन इक्वल्स टू का। W is greater than equals to U and R is greater than equals to this. तो हायर प्रायोरिटी पे आर आ गया और यहाँ से क्या आ जाएगा यू, यानी R is greater than equals to. तो इस केस में भी हमारा क्या मतलब हुआ, दैट इज आर जो है वो या तो यू से बड़ा हो सकता है या तो यू के इक्वल हो सकता है। तो हमें ये क्लियरली नहीं कहा जा रहा कि आर सिर्फ यू से बड़ा है, हमें ये चाहिए कि आर जो है वो यू से बड़ा है, ठीक है। हमें ये श्योरिटी चाहिए। यहाँ पर क्या कह रहे हैं, greater than, either greater than और इक्वल्स टू, इस साइन का मतलब ये होता है, तो यानी ये कंक्लूजन हमारा गलत है, ठीक है। तो यानी ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा हमारा, that is option D will be the right answer if neither conclusion one nor second is true. Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।